हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सारे लोग। मैं हूं गौरव और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट किया था और जब तक मैंने अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज नहीं किया था तब तक मेरी सारी वीडियो वायरल जाती थी, लेकिन जैसे ही मैंने अपना यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज किया उसके बाद मेरे वीडियोस पे व्यूज काफ़ी कम हो गए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये क्यों हुआ है और अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हुई है तो इसका Solution क्या है। तो आज की इस वीडियो को आपको कंप्लीट वॉच करना है और जितने भी नए यूट्यूबर हैं या फिर जितने लोग ऐसे हैं जिनके साथ ये प्रॉब्लम हुई है तो इसका Solution क्या है, आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। एक चीज मैं आपको बता दे-, देना चाहता हूं कि इस वीडियो के अंदर आपको कुछ ऐसी चीजें सीखने को मिलेगी जो आपको पूरे यूट्यूब के अंदर कभी भी सीखने को नहीं मिलता और मेरी वीडियो सारी जितनी भी होती हैं आपको कुछ ना कुछ सीखने को उससे जरूर मिलता है। तो बस आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप देखो तो जब आप यूट्यूब में कोई भी वीडियो देखते हैं तो उसके ऊपर एड शो होती है। अगर वो जो चैनल है जिसकी भी वीडियो आप देख रहे हो, अगर उसका चैनल मोनेटाइज है तो होता क्या है, उस एड से जितने भी पैसे मिलते हैं उस एड का 45% यूट्यूब अपने पास रखता है और 55% क्या होता है उस क्रिएटर को देता है जिसकी वीडियो आप देख रहे हैं। लेकिन होता क्या है, अगर आप किसी ऐसे बंदे की वीडियो देख रहे हैं जिसका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है तो होता क्या है, उसका पूरा का पूरा 100% पैसा यूट्यूब खुद अपने पास रखता है। अब कुछ लोग को लगता है कि यूट्यूब जब तक किसी का चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ होता है तो उसके वीडियो को वायरल इसलिए करता है क्योंकि उस पर काफ़ी जितने भी एड्स होंगे उसके सारे के सारे पैसे यूट्यूब खुद रख लेता है, क्रिएटर को देना नहीं पड़ता। लेकिन होता क्या है, जब चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो वहां पे ऐड के पैसे शेयर करने पड़ते हैं, इसलिए यूट्यूब ऐसा करता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है, क्योंकि ये जो चीज़ें होती है तो मैक्सिमम जितने भी यूट्यूबर हैं उनके साथ होती है, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जिनके साथ ये प्रॉब्लम नहीं होती, तो हम ये नहीं बोल सकते। दूसरी चीज़, ये चीज़ें जो ला-, लागू हुई है ये हुई है 2021 से। 2021 के पहले होता क्या था कि जितने भी ऐसे यूट्यूब चैनल थे जो मोनेटाइज नहीं होते थे तो उनके वीडियो पे एड शो नहीं हुआ करते थे। तो मैं आपको बताऊं, ये चीज़ जो लागू हुई है कि अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है तो उसके ऊपर एड शो होगी, ये तो अभी से लागू हुआ, लेकिन पहले भी बहुत सारे ऐसे चैनल थे जो मोनेटाइज नहीं रहते थे तो भी उनकी वीडियो वायरल जाती थी, और जैसे ही उनका चैनल मोनेटाइज हो जाता था तो उनकी वीडियो पे व्यूज आना काफ़ी हद तक कम हो जाते थे। तो मुझे लगा कि यार ये क्या, क्या प्रॉब्लम है, तो मैं क्या किया, जब भी आपके कोई भी चैनल पे 1 लाख से ऊपर सब्सक्राइबर होते हैं तो यूट्यूब की तरफ से एक मैनेजर मिलता है। तो मैंने अपने जो यूट्यूब चैनल का मैनेजर है, मेरे पास काफ़ी सारे चैनल हैं जिसमें लाखों से ऊपर सब्सक्राइबर हैं, तो मैंने उनसे बात करी कि भैया ये क्या प्रॉब्लम है, तो उन्होंने मुझे जो बताया, और ये चीज़ आपको समझना जरूरी है। होता क्या है, जब कोई एक नया यूट्यूब चैनल होता है तो यूट्यूब ने बोला कि ये मेरी एक प्राथमिकता होती है कि मैं उस चैनल को बड़ी तेज़ी से बूस्ट करूँ। होता क्या है, जब एक नया यूट्यूब चैनल होता है उसके पास कोई भी सब्सक्राइबर्स नहीं होते तो वो अपने आप ग्रो नहीं हो सकता। लेकिन जब कोई ओल्ड चैनल होता है उसके पास ऑलरेडी कुछ सब्सक्राइबर होते हैं, जिससे वो अपने आप स्टेबल हो सकता है। तो उनका कहना यह था कि मैं दोनों चैनल जो होते हैं, चाहे कोई नया चैनल हो या फिर कोई पुराना चैनल हो, हम दोनों चैनल को बूस्ट करते हैं, बट जो नया चैनल होता है हमारी प्राथमिकता होती है कि हम उसको काफ़ी बूस्ट करें स्टार्टिंग टाइम पे। तो ये चीज़ है जो आपको जानना जरूरी है कि अगर आपके साथ ये व्यूज की प्रॉब्लम आई है तो ये एक प्रॉब्लम है। और मेनली जो तीन प्रॉब्लम मुझे समझ में आती है वो ये है कि देखो होता क्या है, जब हम एक नया यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं तो स्टार्टिंग पे हमको क्या करना होता है, एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना होता है। और होता क्या है, स्टार्टिंग पे हम जितनी भी मेहनत कर सकते हैं, जितना भी तिकड़म दिमाग लगा सकते हैं वो हम करते हैं, लेकिन जैसे ही हमारा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो हमारी जो स्पीड है वो घट जाती है। और यही चीज़ मैं आपको बताऊं कि जब मैं यहाँ पे अपने चैनल पे वीडियो बनाना शुरू किया था स्टार्टिंग टाइम पे, तो होता क्या था कि मैंने काफ़ी अच्छा मेहनत किया, लेकिन क्योंकि मैं आपको बताऊँ मेरे पास काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल हैं, तो यहाँ पे जब मैंने इस यूट्यूब चैनल को क्रिएट किया तो यहाँ पे मैं स्टार्टिंग के सारी वीडियो पे काफ़ी ज़्यादा मैंने जोर दिया था और काफ़ी नई चीज़ें आपको सीखने को मिली थी उस वीडियो के अंदर। बट जैसे ही मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ तो वहाँ पे थोड़ी सी मैंने ढील दे दी, तो मुझे लगता है कि इस कारण से भी मेरे चैनल पे जो व्यूज हैं वो काफ़ी डाउन हुए। तो पहला कारण तो ये समझ में आता है। दूसरा कारण ये है कि जब भी आपने देखा होगा कि कोई भी आप YouTube channel create करते हैं और उसमें वीडियो अपलोड करना शुरू करते हैं तो स्टार्टिंग में सारी वीडियो वायरल नहीं जाती, लेकिन कहीं ना कहीं कई बार ऐसा होता है कि हमारा एक वीडियो वायरल हो जाता है, तो उसी एक वीडियो से आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं वो भी कंप्लीट हो जाता है और वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाता है। तो जब ये चीज़ें होती है तो मैंने आपको बताया कि जैसे यूट्यूब क्या होता है, आपको थोड़ी सी प्राथमिकता आपकी कम कर देता है, और ऐसे में हमको समझना होता है अपनी ऑडियंस को कि हमारे जो सब्सक्राइबर्स आए हैं तो हमको जो भी अब वीडियो बनाना है तो उन सब्सक्राइबर्स के लिए बनाना होगा, तभी हमारी और भी वीडियो वायरल होगी। और अगर हम अपने ऑडियंस को नहीं समझेंगे तो यूट्यूब हमारी वीडियो को और भी वीडियो को वायरल नहीं करेगा। एक तीसरा और बड़ा कारण जो मुझे लगता है वो ये है कि जब आप एक नया यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं तो एक लोग गलती ये करते हैं, एक तिकड़म दिमाग ये भी लगाते हैं कि लोग वॉच टाइम और सब्सक्राइबर्स खरीद लेते हैं किसी दूसरी वेबसाइट से, या तो फिर या तो ये कर सक करते हैं लोग, इस कारण से उनका चैनल बर्बाद हो जाता है, या दूसरा ये भी होता है कि वो लोग गूगल एड्स का इस्तेमाल करके अपने जो वीडियो है उनको प्रमोट करते हैं। तो इससे होता क्या है कि उनका वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाता है, उनके सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हो जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ जाती है कि उनकी सारी वीडियो डेड हो जाती है। और गूगल एड्स को मैं आपको बताऊं कि अगर आप कोई भी वीडियो गूगल एड्स के जरिए प्रमोट करते हैं तो गूगल एड्स आपको अपना कस्टमर मानने लगता है कि भैया अब ये कुछ और पैसे डाले तो मैं इसकी वीडियो लोगों को दिखाऊं, तो आपकी वीडियो वायरल नहीं होने देते, तो ऐसे में भी आपका चैनल डेड हो जाता है। अब अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हुई है तो आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो देखो यहाँ पे मैं अपने लैपटॉप के अंदर आ गया हूं और यहाँ पे देखो ये मेरा यूट्यूब चैनल है YT Method.
तो यहाँ पे अगर आप देखें तो मैं वीडियो सेक्शन में जाता हूँ और यहाँ पे देखिए आपको पॉपुलर वीडियो के अंदर मैं जाके दिखाता हूँ कि मेरी कौन-कौन सी वीडियो वायरल हुई है। अब यहाँ पे देखिए मेरी एक वीडियो वायरल हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बताया है कि किस तरीके से आपको जो बड़े यूट्यूबर होते हैं वो बेवकूफ़ बनाते हैं। तो ये मेरी वीडियो वायरल हुई। दूसरी वीडियो यहाँ पे मेरी वायरल हुई, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक वीडियो वायरल हुई copy paste YouTube channel idea के बारे में। अब यहाँ पे देखिए तो अगर मैं अपने यूट्यूब चैनल के अंदर अगर मैं ऐसी कोई वीडियो बनाता हूं जहां पे मैं लोगों के और भी एक्सपोज करूं कि भैया ये यूट्यूबर आपको बेवकूफ बना रहा है, जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे यूट्यूबर्स आज के टाइम पे बहुत ऐसी ऐसी वीडियो बनाते हैं जो आपके लिए सही नहीं है और आपके साथ धोखा करते हैं वो। तो अगर मैं ऐसी वीडियो बनाऊं तो हंड्रेड परसेंट वायरल हो जाएगी। और दूसरी चीज यहाँ पे देखो एक और जो मेरी वीडियो वायरल है, यहाँ पे अभी आपको दिखाऊंगा कि इसमें कितने अच्छे व्यू आते हैं। हर दिन इसमें चार हजार पाँच पाँच हजार व्यू आते हैं इन दोनों वीडियो के अंदर। फिर यहाँ पे देखिए ये जो मेरी वीडियो है कि आप कॉपी पेस्ट करके नया यूट्यूब चैनल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर मैं इस तरीके की वीडियो बनाऊंगा तो ये वायरल हो जाएगी। अभी मैं ये प्रूफ भी आपको दिखा देता हूं। देखो यहाँ पे मैंने बताया था, एक्सपोज किया था, यहाँ पे चार पांच यूट्यूबर को एक्सपोज किया था, तो ये मेरी वीडियो वायरल हो गई। इसके बाद मैंने एक और वीडियो बनाई इसी तरीके से, यहाँ पे देखिए six biggest scam on YouTube, तो ये भी वीडियो वायरल हो गई, इसमें चौबीस हजार व्यू आ गए। यहाँ पे देखिए मैंने आपको एक और वीडियो बनाई, पागल बनना बंद करो, आपको किस टाइम पे वीडियो अपलोड करना है, आप इन लोगों की बात मत सुनो, तो ये वीडियो मैंने बनाई तो ये वायरल हो गई। अगर आप मैं कॉपी पेस्ट के बारे में कोई भी वीडियो बनाता हूं, लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये मैं क्यों नहीं बना रहा हूं, क्योंकि देखो कॉपी पेस्ट के जितने भी यूट्यूब चैनल आप बनाते हैं तो 99% जो होते हैं वो चैनल मोनेटाइज नहीं होते, तो आपकी मेहनत बर्बाद होती है। तो मैं नहीं चाहता कि आपको गलत वीडियो बनाऊं, तो यहाँ पे मेरी एक मजबूरी है, इसलिए मैं आपको नहीं चाहता कि मैं आपको बेवकूफ़ बनाऊं, लेकिन जो भी मैं आपको वीडियो बनाता हूं तो मैं कोशिश ये करता हूं कि आपको उससे फायदा ही मिले। देखो यहाँ पे मैंने एक और वीडियो बनाई थी कॉपी पेस्ट के बारे में, इसमें भी चौदह हजार व्यू आ गए। तो अगर मैं ऐसी वीडियो बनाता हूं तो वायरल हो जाती है। लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे मेरे पास जो पैसा है, मैं दूसरे, मेरे पास कई सारे सोर्सेस हैं पैसा कमाने के। तो ये जो यूट्यूब चैनल है, मेरे जो ये यूट्यूब चैनल बनाने का उद्देश्य ये है कि मैं लोगों की मदद कर पाऊं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी भी टॉपिक पे बोल देते हैं कि सर आप इस टॉपिक पे वीडियो बना दो, तो मैं ये नहीं देखता कि मेरे चैनल पे वायरल जाएगी या नहीं जाएगी, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना देता हूं। क्योंकि मैं आपको बता दूं मेरे पास ऑलरेडी दो तीन यूट्यूब चैनल है जिससे मैं अच्छे खासे पैसे कमाता हूँ और मेरा बिजनेस भी है। तो मुझे पैसे को लेके इतना ज़्यादा टेंशन नहीं है कि मैं यहाँ पे अपनी सारी वीडियो को वायरल ही करवाऊँ और लोगों को बेवकूफ़ बनाऊँ। तो यहाँ पे यही Solution है कि अगर आप अपनी वीडियो को वायरल करना चाहते हो और आप चाहते हो कि आपके वीडियोस पे अच्छे खासे व्यूज आएं, तो आपको अपनी ऑडियंस को समझना होगा। यहाँ पे देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मैं इन दो वीडियो को देखूं जो मेरी वीडियो वायरल गई है, तो अगर इसी तरीके की मैं वीडियो बनाता हूं तो मेरी वीडियो वायरल हो सकती है।
दूसरा तरीका आप ये भी है, अगर आप चैनल डैशबोर्ड के अंदर जाएं तो यहाँ पे आप एक सेक्शन आपको देखने को मिलेगा चैनल एनालिटिक्स देखने का। तो यहाँ पे अगर एनालिटिक्स पे आप जाएं तो यहाँ पे देखो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है रिसर्च का। तो आप यहाँ पे जाइए रिसर्च, और रिसर्च पे जाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा your viewers searches, कि आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं, आपके जो व्यूअर्स हैं वो क्या सर्च करते हैं यूट्यूब के अंदर, तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे हाई वॉल्यूम जो देखने को मिल रहा है my first blog. तो अगर my first blog कैसे क्रिएट करते हैं इसके बारे में अगर मैं वीडियो बनाऊं तो मेरी वीडियो हंड्रेड परसेंट वायरल जाएगी। लेकिन यहाँ पे भी है, वायरल जा भी सकती है, नहीं भी। वायरल क्यों कब जाएगी, अगर मैं इसके बारे में वीडियो बनाऊं लेकिन अच्छी इंफॉर्मेशन दूं, अच्छी इंफॉर्मेशन डिलीवर करूंगा तो वीडियो वायरल चली जाएगी। लेकिन अच्छी इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा, कुछ भी बना दूंगा तो वीडियो वायरल नहीं जाएगी। लेकिन यहाँ पे कुछ कीवर्ड हैं, अगर इन कीवर्ड पे मैं वीडियो बनाता हूं तो उसमें चांसेस हैं कि अच्छे खासे व्यूज आएंगे। तो ये चीज़ आपको समझना है। अगर आप चाहते हो कि आपके वीडियो वायरल हो, अगर आपके जो व्यू हैं वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गए, तो इस तरीके से आप उसको सुधार सकते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी शब्दों में समझाऊं कि अगर आपके वीडियोस पे व्यूज आना काफ़ी कम हो गए हैं तो उसका Solution सिर्फ इतना है कि अगर आपके जो सब्सक्राइबर्स नए आए हैं तो अगर आप उनको वो डिलीवर करने लगो जो वो चाहते हैं तो आपके वीडियो वायरल होने लगेंगे। लेकिन एक चीज़ आपको और समझना होगा, देखो ये चीज़ें हमेशा काम नहीं आती, क्योंकि मैं आपको बताऊँ पूरा का पूरा जो मामला है वो है यूट्यूब के एल्गोरिदम का, और यूट्यूब का एल्गोरिदम हमेशा बदलता रहता है, इसको कोई भी नहीं समझ सका है आज तक, ना समझ सकता। मैं आपको बताऊं दो हज़ार सोलह के अंदर, दो हज़ार सोलह सत्रह में होता क्या था, अगर आप अपनी वीडियो को वायरल करना चाहते हैं तो उस टाइम पे अगर आप थंबनेल क्रिएट किए हैं और थंबनेल पे अगर C T R click through rate अच्छा है तो उस टाइम पे आपकी वीडियो वायरल हो जाती थी। लेकिन फिर क्या आया, दो हज़ार अठारह उन्नीस के टाइम पे आया वॉच टाइम का एक, कि अगर आपके वीडियो में वॉच टाइम अच्छा आता है, भले आपका सी टी आर काफ़ी डाउन है, लेकिन अगर आपके वीडियो पे वॉच टाइम अच्छा है तो आपकी वीडियो वायरल हो जाती थी। लेकिन दो हज़ार इक्कीस बाईस में क्या आ गया कि आपके वीडियो तभी वायरल होगी जब उस पर सी टी आर और एवरेज व्यू ड्यूरेशन दोनों अच्छा है, तभी आपकी वीडियो वायरल हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यूट्यूब के अंदर हमेशा एल्गोरिदम चेंज होता है, तो इसको कोई नहीं पकड़ सकता। बस ये है कि अगर आप अपने कंटेंट को सुधार लें, अगर आप अपने सब्सक्राइबर्स को वो डिलीवर करने लगे जो वो चाहते हैं, तो आप काफ़ी हद तक अपने वीडियो को वायरल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, और मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं और बता सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।